नाज़रीन, प्रोग्राम तसलीस या तौहीद के इस नए एपिसोड में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि हमने तसलीस और बाइबल मुक़द्दस की आयात के सिलसिले का आगाज़ किया हुआ है और आज हम Kharuj ki kitab के सिलसिले को ही जारी रखेंगे और हमारा साथ देंगे भाई सुलेमान जॉन। भाई सुलेमान जॉन, गुज़िश्ता प्रोग्राम में हमने बहुत सारी बातों पे ज़िक्र किया, Kharuj ki kitab में से कुछ आयात ली, खसूसन हमने मैं हूँ पे बात की, खुदावंद के फ़रिश्ते पे हमने बात की कि उससे क्या मुराद है। तो मैं चाहूँगी कि अभी आप मज़ीद बताइए कि Kharuj ki kitab में हम खुदा के ज़हूर को या खुदा की कुर्बत को मज़ीद और कैसे समझ सकते हैं।
जी बहुत शुक्रिया अनमोल। और इस सवाल का जवाब देने से पहले मैं थोड़ा सा रिकैप करना चाहूँगा कि हमने पिछली दफ़ा क्या गुफ्तगू की थी। और खुदावंद के फ़रिश्ते के हवाले से मेन बात ये थी कि चाहे आप उसे खुदा की ज़ात का एक मज़हर समझें कि वो भी कोई इलाही शख्सियत है, या फिर आप उसको सिर्फ एक फ़रिश्ता समझें जिसको खुदा भेजता है।
हम्म।
हमने कहा था कि उस वक्त जब वो खुदा उसे भेजता है और वो खुदा का काम कर रहा है, अगर वो खुदा के बिहाफ पर बात कर रहा है, जैसा जलती झाड़ी में उसने मूसा से बात की, तो उस वक्त वो खुदा की इख्तियार के साथ बात कर रहा है, ठीक है।
हम्म।
और जिसको खुदा का इख्तियार मिल जाता है तो वो वक्ती तौर पर ही सही, आप उसे वैसे ही ट्रीट करेंगे जैसे आप खुदा को करते हैं, ठीक है। तो वो उसे कहता है कि ये मुक़द्दस ज़मीन है, यहाँ पर अपनी जूती उतार लो। फिर वहाँ पर लिखा है कि वो आग भस्म नहीं हो रही थी। तो ये सारी इलाही बातें, ठीक है। लेकिन अगर इन सब बातों को आ, लोग नहीं भी मानते कि इससे कोई अलूहियत या खुदा की ज़ात में कोई मुसल्लस या कसरत की हमें बात मिलती है, कम से कम इतना हम जान लें कि तौहीदी मज़ाहिब के अंदर भी कोई ऐसा खुदा का तसव्वुर नहीं पेश किया जा रहा, ख़ास तौर पर शरीयत में, यहूदी शरीयत में, कि खुदा तन्हा और अकेला है।
हम्म।
वो एक पूरी कहकशां, एक पूरी फैमिली, एक पूरी टीम उसके साथ है, जिसमें फ़रिश्ते भी हैं, जिसमें पैगंबर भी हैं, जिसमें फ़ितरी मनाजिर भी हैं, जिसमें किताबें भी हैं।
जी।
तो खुदा बिल्कुल तन्हा और अकेला नहीं है, वो किसी ना किसी तौर पे फ़िज़िकली भी अपने लोगों से हम कलाम होता है, ठीक है। तो ये या तो इसको आप नज़दीक, ये ये तो एक आम सी बात है, ठीक है, या इसको आप बिल्कुल मसीही नुक्ता नज़र से देखें कि खुदा फ़िज़िकली या बिल्कुल ही रूहानी तौर पर आपसे बिल्कुल करीब है और उसके वो आपको सबूत देता रहता है। और उसका सबसे उत्तम सबूत यही है कि आज रूहुल कुद्स के वसीले से वो हमारे साथ मौजूद है।
यस।
लेकिन इसके शवाहिद हमें इसमें मिलते हैं कि खुदा आसमान से उतर आता है या किसी चीज़ के ज़रिए अपने लोगों से मिलता है। तो ये हमने गुफ्तगू की थी पिछले एपिसोड में।
यस। हम्म।
आज आप ये पूछ रही हैं कि मज़ीद उसमें हम किस तरह खुदा की नज़दीकी या खुदा के मज़हर को देख सकते हैं। तो एक और चीज़ हमें याद आती है Kharuj ki kitab में से, उसके तेरहवें बाब में, और इसकी जब आप बीस, इक्कीस और बाईसवीं आयत पढ़ते हैं तो वहाँ पर ज़िक्र है सतून का, कि जब बनी इसराइल चालीस साल, आपको पता है, जब वो मुल्क मिस्र से आज़ाद हुए तो उसके बाद चालीस साल उन्होंने बयाबान के अंदर रेगिस्तान के अंदर उन्होंने गश्त की, इससे पहले कि वो मुक़द्दस सरज़मीन में दाखिल हों। उस दौरान आप देखते हैं कि बार बार खुदा जो है वो किसी न किसी नेचुरल चीज़ यानी फ़ितरी मनाजिर या फ़ितरी मज़ाहिर, उनके ज़रिए खुदा उनके साथ आ, साथ साथ रहता था या अपने आप को उन पर ज़ाहिर करता था। तो ये जो हवाला मैंने आपको दिया है इसके अंदर वहाँ लिखा है कि दिन के वक्त खुदा बादल की तरह उनके साथ होता था और रात में आग के सतून की तरह, ठीक है। तो आप समझें कि दिन में धूप होती है, गर्मी होती है, तो खुदा बिल्कुल उनको एक तरह से कवर देता था बादल की तरह, और दिन के अंदर जो है वो आग, और सॉरी रात के अंदर जो है वो आग की तरह कि रोशनी और उनको ठंड से बचाया जाए, गर्माइश दी जाए, ठीक है।
हम्म। बादल। गरमाइश।
तो ये एक, ये भी हमें एक बात Kharuj ki kitab में मिलती है कि ये, और यहाँ में लिखा है खुदा ही है, खुदा उनके साथ था बादल में और आग में।
हम्म। हम्म।
ये नहीं कि खुदा ने बादल और आग को भेजा या बनाई या कोई ख़ास बादल भेजा, वहाँ लिखा है कि खुदा उनके साथ था बादल और आग के ज़रिए।
बिल्कुल। हम्म। यस। हम्म। अच्छा, मुझे एक हवाला याद आया है, जैसे कि आपने बादल की और आग का जो है ना ज़िक्र किया, तो नए अहदनामे में अगर हम मत्ती की इंजील में देखें तो जब खुदावंद यीशु मसीह ने बपतिस्मा लिया और वो उस पानी में से बाहर निकले तो बादल एक गरजा और आवाज़ आई, तो वो भी एक खुदा की हजूरी का समझे कि एक सबूत था।
जी जी।
तो इस बादल में आवाज़ आने में और जब बनी इसराइल के साथ खुदा बादल बनकर साथ साथ चलता था, तो इसमें क्या कोई मुमासलत पाई जाती है?
अब ये दो बातें, ठीक है। एक बात जो बड़ी दिलचस्प है उसको मैं निशानदही करूँ कि अब हम ये देखें, अब हम ये नहीं कह रहे कि खुदा सिर्फ इंसान बनकर इस दुनिया में आया, ठीक है। हम बार बार ये पढ़ रहे हैं कि खुदा मुख्तलिफ़ सूरतों में ज़ाहिर होता रहा है। हम सिर्फ ये कह रहे हैं कि जो मसीह का जो तजस्सुम है ना, वो एक यूनिक चीज़ है कि वो एक ही दफ़ा हुआ है, ठीक है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि खुदा कभी भी अपने लोगों से हम कलाम नहीं हुआ। अब जो पुराने वक्तों के लोग थे, ख़ास तौर पर बाइबल के लोग, ये इनका जो कायनात का तसव्वुर था ना, वो हमसे फ़र्क था। आज हमें पता है, आज हम लोग अगर अपने मुल्क के अंदर भी जहाज़ में सफ़र करते हैं ना, तो हमें पता है ऊपर कुछ नहीं है, ऊपर बादल है और खला है बस, और कुछ नहीं है। लेकिन पिछले वक्तों में, पुराने वक्तों में लोग समझते थे कि दुनिया है, ठीक है, इसके नीचे पाताल है यानी जहन्नुम है, ठीक है, दुनिया बिल्कुल साकिन है और वो कायनात के बीच में है, सूरज इसके इर्द गिर्द घूमता है और ये जो बादल हैं और जो आसमान है ये खुदा की सकूनत गाह है। यहाँ पर खुदा का तख्त लगा हुआ है, यहाँ पर खुदा बैठा होता है। वो लफ्ज़ी तौर पर इस बात को मानते थे, ठीक है।
हम्म।
तो जो भी कम्युनिकेशन होती थी खुदा की तरफ से, जो भी बात होती थी, वो हम आज भी कहते हैं कि ऊपर से ये किताब नाजिल भी जब हम कहते हैं ना किताबों के बारे में, नाजिल का मतलब होता है नीचे आना।
हम्म। हम्म।
तो ये तसव्वुर था मजहबी लोगों का कि खुदा कहीं ऊपर है। तो उसका सबसे बड़ा सबूत या सबसे बड़ा जो उसका निशान था वो बादल ही था। पहाड़ के पहाड़ से भी जिक्र है कि जब जनाब मूसा पहाड़ पर गए या जब जनाब मसीह पहाड़ पर जाते हैं तो वहाँ खुदा उनसे मिलता है।
बिल्कुल।
अच्छा, हमें भी ऐसा होता है, हम कभी नॉर्दर्न एरियाज़ में जब हम जाते हैं तो वहाँ पर हमें ऐसा लगता है कि हम खुदा के शायद बहुत करीब हैं।
करीब है हम।
अब ये नफ्सियाती तौर पर होता है या रूहानी तौर पर होता है ये मुझे नहीं पता। तो एक तो पहाड़ है, लेकिन पहाड़ों से भी ऊंचे बादल, बादल और भी ऊंचे होते हैं, तो वो खुदा की हजूरी का आप समझ लें कि सबूत या एक निशान निशान है कि ये सबसे, तो इसमें से आवाज़ आ रही है, ठीक है।
सबूत होता है, निशान होता है। हाँ।
और ये बात दूसरे मज़ाहिब में भी पाई जाती थी, जो आपका यूनानी मज़हब में जो ज़ुइस है वो आस वो भी गरज गरज का खुदा, ठीक है।
हम्म।
तो गरज यानी जब बारिश होती है, जब बिजली गरजती है, तो उनको लगता था कि ज़ुइस जो है वो हमसे बात कर रहा है। तो इसी तरह बाइबल के लोग भी इस तरह समझते थे
हम्म ज़बूर नवीस भी कहते हैं ना, मैं अपनी आंखें पहाड़ों की तरफ लगाता हूँ, मेरी कुम्मक कहाँ से आएगी।
पहाड़ों की तरफ बात, बिल्कुल। और ये खुदा को फिर समझा जाता है कि वो, क्योंकि बालातर भी एक तो उसकी पाकीज़गी और एक ही कि वाकई में वो मानते थे कि वो ऊपर रहता है और ऊपर से वो फरिश्ते और किताबों को भेजता है।
बालक ऊंचाई। हम्म। हम्म।
जी
अब एक तरफ तो हमने बादल की बात की, दूसरी तरफ हम बात कर रहे हैं आग की। आपने कहा कि आग में भी खुदा जो है ना अपना ज़हूर देता था।
हाँ।
अब जैसा कि हम देख रहे हैं कि हमारे प्रोग्राम का जो नाम है वो तसलीस, ठीक है, जिसमें खुदा बाप, खुदा बेटा, खुदा रूहुल कुद्स आता है। और जब इब्तदाई कलीसिया का जन्म हुआ था अमाल की किताब उसके दूसरे बाब में, तो वहाँ पर खुदावंद ने कलाम किया था कि आग के शोला की फटती हुई ज़बानों में जो है वो नज़ूल होगा।
जी
तो वो भी तसलीस का एक तीसरा अकनूम था जिसका ज़हूर होना था। तो इससे हम इसके साथ कैसे जोड़ सकते हैं?
हाँ, ये भी आपने एक अच्छे हवाले की तरफ निशानदही की है। देखिए, वैसे तो बाइबल की जो आ, वैसे बाइबल बड़ी वसी किताब है और एक किताब एक नहीं है, हम कहते हैं ये छियासठ किताबें जो प्रोटेस्टेंट बाइबल मजमू एक लाइब्रेरी है, ठीक है, आप लाइब्रेरी समझ लें।
मजमुआ एक हम्म।
और बाइबल का मतलब भी ये होता है किताबें, ठीक है, एक से ज़्यादा। लेकिन अगर आप जो इसके स्टूडेंट्स हैं जो इसको पढ़ते हैं साल साल तर्जुमे के अंदर भी, वो ये देख सकते हैं कि कॉन्सेप्ट्स बड़े महदूद हैं, वो आप अपनी उंगलियों में गिन सकते हैं।
हम्म।
इसी तरह वोकेबलरी भी बड़ी महदूद है। तो ख़ास कुछ चीज़ें होती हैं, उनके ख़ास कुछ मतलब होते हैं और वही रिपीट होते रहते हैं, ठीक है। तो आग, वैसे हम डरते हैं आग से, ठीक है, जल जलाने वाली चीज़, लेकिन वो बाइबल के अंदर जलाने वाली चीज़ नहीं है, वो मुनव्वर करने वाली चीज़ है, वो फैलने वाली चीज़ है, ठीक है, खुदा के फैलाव को ज़ाहिर करती है, कहीं कहीं खुदा के गज़ब को भी ज़ाहिर करती है, लेकिन वो रोशनी को, गरमाइश को जैसे हमने पहले देखा, वो इन चीज़ों को ज़ाहिर करती है। तो हो सकता है कि जब रूहुल कुद्स का नज़ूल जैसे हम कहते हैं अमाल की किताब में हुआ, और वहाँ पर जो ज़बानें या जो गैर ज़बानें हम कहते हैं जिनको, जो नेमत है वो आग की तरह उन पर नाजिल हुई, वो भी देखें आसमान का तसव्वुर है और उनके ऊपर आकर ठहर गई वो, ठीक है। तो हो सकता है कि इसके अंदर भी वही बात हो कि खुदा जिस तरह पुराने वक्तों में आग के ज़रिए हम कलाम होता था, अब वो हर एक के साथ हो रहा है, और ये कि वो खुदा जो है वो लोगों के जहनों को, उनके दिलों को मुनव्वर कर रहा है ताकि वो इंजील की बशारत कर सके।
हम्म।
ये बिल्कुल हो सकता है कनेक्शन।
हम्म। बिल्कुल, हम इसको बाइबल में से समझने की कोशिश कर रहे हैं कि खुदा मुख्तलिफ़ चीज़ों में भी अपने आप को ज़ाहिर करता है, लेकिन अब ये थोड़ी सी हमें गलत फहमी की तरफ भी बात लेके चली जाती है, क्योंकि मुख्तलिफ़ मज़ाहिब में लोग इन चीज़ों में जो है वो खुदा को तलाश करते हैं, ठीक है। तो फिर अगर हम ये सोचते हैं कि खुदा आग में अपने आप को ज़ाहिर करता है या खुदा बादल में, पानी में, तो फिर क्या ये चीज़ें उन मज़ाहिब की हौसला अफजाई नहीं करती?
जो मज़ाहिब इनको मतलब इन, इन चीज़ों को मानते हैं, खुदा मानते हाँ, ये ये सवाल ठीक है, और हमें कभी कभी ऐसा लगता भी है, मुझे तो लगता है कभी कभी ऐसे कि क्यों इतनी पेचीदगियाँ हैं, यानी कि सीधा सीधा एक मज़हब होता, ठीक है, या सीधी सीधी बात होती, जिसे हम कहते हैं प्लेन प्लेन रिलीजन होता, ठीक है, ना उसमें किसी ख़ास तरह की हमें सिंबल्स की ज़रूरत होती या ख़ास तरह के हमें आर्किटेक्चर की ज़रूरत होती, सिंपल होता, लेकिन सिंपल वो है नहीं, ठीक है।
मानते हैं, खुदा मानते हैं। हम्म।
अब इसके दो जवाब हैं। एक जवाब है हमारी मसीही इलाहियात का। दो मुश्किल मुश्किल लफ्ज़ हैं, लेकिन मैं उनकी वजाहत करने की कोशिश करूँगा। एक है पैंथीज़म, ग्रीक का लफ्ज़ है। पैन कहते हैं सबको, सब, ऑल, और थीज़म यानी खुदा का तसव्वुर, यानी हर चीज़ में खुदा है, पैंथीज़म, ठीक है।
हम्म।
ये वो नज़रिया या अकीदा है जिसकी तरफ आप इशारा कर रही हैं कि जो इसके मानने वाले हैं वो फिर कहते हैं कि अगर हर चीज़ में खुदा मौजूद है तो फिर हर चीज़ को हम खुदा समझ के या मुक़द्दस समझ के उसके सामने हम ताज़ीम करें या उसकी इबादत ही करें, ठीक है।
हम्म।
अब जिसमें जानवर भी हो सकते हैं, उसके अंदर पानी भी हो सकता है, उसमें आग भी हो सकती है, पौधे, एक मज़हब है जो शायद आग की भी करता है और फिर बादल भी हो सकते हैं उसके अंदर, तो इसे कहते हैं पैंथीज़म।
पौधे भी हो सकते। हम्म।
हमारे उलमा कहते हैं कि नहीं, बाइबल पैंथीज़म का तसव्वुर पेश नहीं करती, वो एक बारीकी है कि वो पैनेंथीज़म, पैनेंथीज़म का मतलब ये है कि खुदा सब चीज़ों में मौजूद नहीं है, लेकिन वो सब चीज़ों के ज़रिए अपने आप को खुदा दुनिया पर ज़ाहिर करता है, ठीक है।
हम्म।
तो वो बादल खुदा नहीं है, लेकिन बादल के ज़रिए खुदा अपने आप को ज़ाहिर कर रहा है। और आज भी आप देख लें कि मुख्तलिफ़ चीज़ों के ज़रिए, कभी कभी आपके बच्चों के ज़रिए, कभी कभी जानवरों के ज़रिए, कभी कभी एक दूसरे से गुफ्तगू के ज़रिए खुदा ज़ाहिर करता है। तो वो चीज़ या वो शख्स या वो जानदार खुदा नहीं बन जाता, बल्कि उसके ज़रिए खुदा जो है वो हमसे हम कलाम होता है।
हम्म।
और पौलुस रसूल की जो आयत मैं बार बार दोहराता हूँ कि हम उसी में जीते, चलते फिरते और ज़िंदा हैं, ठीक है, खुदा के अंदर। तो ये बिल्कुल उलट तसव्वुर है।
हम्म।
पैंथीज़म के मानने वाले कह रहे हैं कि खुदा हर चीज़ में मौजूद है, बाइबल सिखा रही है हर चीज़ खुदा में मौजूद है।
हम्म।
ये थोड़ा सा फ़र्क है, ठीक है। तो इसलिए बाइबल इसको प्रमोट नहीं कर रही। कहीं कहीं आपको ऐसा लगता भी है, लेकिन ओवरऑल जो बाइबल का वो फोकस है वो इस तरफ नहीं है। अब दूसरी चीज़ ये है कि अगर हम इसको महज़ मज़हब की तारीख़ के अंदर या मज़हब की जो स्टडी है उसके हिसाब से देखें तो ये कहीं ना कहीं मुमासलत आती है। देखें, शुरू दिन से इंसान जो है वो आ, जो गैबी है, गैबी का मतलब ये होता है कि जिससे वो जानता नहीं है। खुदा है, शैतान है, नूर और तारीकी की कुव्वतें हैं, रूहों का जो दुनिया है उसको देख तो नहीं सकता, तो कहीं ना कहीं वो जो देखी हुई चीज़ है ना उसके साथ उसका ताल्लुक़ जोड़ने की कोशिश करता है।
हम्म।
अब ये चीज़ तवाहम परस्ती की तरफ भी लेके जाती है, ये चीज़ बुत परस्ती की तरफ भी लेके जाती है, लेकिन आप ये देखें कि मज़हब के अंदर ये फिर भी एक चीज़ है। अब देखें, यही हमारा फेथ है, यही शरीयत की किताब है, इसमें लिखा हुआ है कि तराशी मूर्तें नहीं बनानी चाहिए, जो आसमान में है उसको लकड़ी से या पत्थर से बनाना नहीं चाहिए।
हम्म।
लेकिन इसी शरीयत में लिखा भी है, खुदा खुद कहता है कि जो करूबी फरिश्ते हैं उनकी मूर्ति बनाओ। यही खुदा है जो बोलता है हैकल बनाओ, यही बोलता है कि अहद का संदूक बनाओ। क्यों? क्योंकि इंसान की गैब से तसल्ली नहीं होती। बस ये मैं नाज़रीन को भी सिखाना चाहूँगा और आपको भी कि गैब से, मतलब जो नज़र नहीं आ रहा ना उससे हमारी तसल्ली नहीं होती, हमें कुछ ना कुछ अपने हाथ में चाहिए या कम से कम कुछ ना कुछ जिस जो हमें नज़र आए, ठीक है।
हम्म।
इसलिए बुत परस्ती नहीं, लेकिन आ, जो एक तरीका है कि हाँ जी बादल में भी खुदा मौजूद है या आग में भी खुदा मौजूद है, ये थॉट कम कमोबेश बाइबल में भी है और आज भी हमारे पास है। इक्कीसवीं सदी में भी हम इन चीज़ों को मानते हैं, ठीक है।
हम्म।
छोटी छोटी चीज़ों के अंदर हम कहते हैं नहीं यार इसके पीछे कोई रूहानी हकीकत। जूती किस तरह रखी हुई है घर में, उससे लेकर मतलब चांद तारों का जो घूमना फिरना है, उस सब चीज़ों में लोग खुदा को या रूहानी हकीकतें ढूंढते हैं।
यस।
अब ये ज़रूरी नहीं है कि ठीक हो, लेकिन ये एक इंसानी फिनोमेना है बहरहाल।
हम्म। अच्छा, आपने Kharuj ki kitab में सब बातों का जिक्र किया है, मैं हूँ का, खुदा के फरिश्ते का, बादल का, आग के सतून का। अभी आपने बड़ी ख़ास, मुझे लगता है ज़्यादा ख़ास बात अब आपने आके जाके की है कि आपने कहा है करूबी बनवाए खुदा ने। अब हमें ये पता है कि जब खुदा ने अहद का संदूक बनाया, खुदा ने खैमा इज्तिमा का मूसा को कहा और इंच टू इंच खुदा ने एक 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 बात का हुक्म दिया कि एज it is जो मैं तुम्हें बता रहा हूँ वही तुमने खैमा इज्तिमा में बनाना है।
जी।
और वहाँ पर फिर खुदा ने इस बात का इजहार किया था कि मैं वहाँ पर आकर रहूँगा। खुदा की वो ड्वेलिंग प्लेस थी जहाँ पर खुदा जो वो क़याम करता था। तो वो तो खुदा की कुर्बत को मेरे ख्याल से सबसे ज़्यादा तौर पर हाईलाइट करता है जो कि Kharuj ki kitab में मौजूद है। इसके बारे में बताइए।
जी, और शायद ये सबसे आ, क्या कहना चाहिए, मरकज़ी, हाँ, अहम तरीन या मरकज़ी मौजू भी है।
अहम तरीन।
अब मैं इसकी थोड़ी वजाहत करना चाहूँगा नाजरीन के लिए। आपके सवाल पे आने से पहले आपने लफ्ज़ इस्तेमाल किया ख़ैमा। ख़ैमा कहते हैं बस किसी भी टेंट को कहते हैं, लेकिन ये बाइबल के अंदर एक ख़ास एक लफ्ज़ है। देखिए, बनी इसराइल का जो मज़हब है, जिसे हम यहूदी मज़हब भी कहते हैं आज, उसका जो मरकज़ और महवर है वो है तौरेत, उनका खुदा का कलाम, और उनकी जो जूइश आइडेंटिटी है, ये उनका महवर है। ये वो चीज़ है जो इस कौम को आज तक पूरी दुनिया में इकट्ठे रखती है, ठीक है, चाहे वो सेक्युलर क्यों ना हो। लेकिन बाइबल मुक़द्दस के दौर में जो महवर था, जो मरकज़ था यहूदी मज़हब का, वो था हैकल। हैकल यानी उनकी मेन इबादत गाह, उनकी ज़ियारत, उनकी हज और उनकी हर जो हफ्तावार इबादत की जगह, और वो यरूशलेम के बीच में बनी हुई थी, ठीक है। आज जिसकी सिर्फ एक दीवार जिसे हम कहते हैं वो बाकी है। ये हैकल दो दफ़ा बनी है, हमें पता है, जिसे हम फर्स्ट टेम्पल पीरियड और सेकंड टेम्पल पीरियड भी कहते हैं, बल्कि लोग कहते हैं तीन दफ़ा बनी है, ठीक है। लेकिन इसको दो पीरियड में लेते हैं कि एक वो हैकल थी जो सुलेमान बादशाह ने बनवाई थी और वो कहते हैं कि वो सबसे ज़्यादा खूबसूरत थी, लेकिन वो दूसरी कौमों ने हमला करके जब यरूशलेम को तबाह किया तो उन्होंने हैकल को भी तबाह किया। तो फिर जब बाबुल की असीरी से लोग वापस आए हैं तो इन्होंने दोबारा बनाना शुरू किया, अपने शहर को भी, अपनी हैकल को भी। और फिर खुदावंद यस्सु मसीह के ज़माने तक काफ़ी उसका नक्शा बन चुका था, तब भी वो कंप्लीट नहीं थी, लेकिन वो एक्टिव थी, मतलब उसमें इबादतें हो रही थी, उसमें लोगों की आमद रफ्त चल पड़ी थी, ठीक है। और वो हेरोदीस बादशाह ने वो प्रोजेक्ट संभाला था।
हम्म।
तो ये हैकल जो थी ना उनकी ज़िंदगी का, हैकल से भी पहले जब हमने ज़िक्र किया कि तो चालीस साल जो उन्होंने बियाबान में गुजारे हैं, और ये हज़रत सुलेमान से तकरीबन हज़ार साल पहले की बात, तो उस वक्त उनके लिए इबादत करने की जगह होती थी खैमा इज्तिमा, अंग्रेज़ी में हम कहते हैं टेंट ऑफ द मीटिंग. और ये भी उनको आइडिया खुदा ने दिया था कि आप एक खैमा बनाएं जिसको आप साथ लेके जा सकें, तो जहां आप रुकें, वैसे आप सफ़र कर रहे हैं तो जहां आप रुकें आप वहाँ खैमा भी लगा दें। अब खैमे के दो मतलब थे, एक खैमे का मतलब ये था कि आप अपने सफ़र में भी रुकें, लेकिन खैमे का उससे ज़्यादा बड़ा मतलब ये था कि खुदा आपके साथ आपके साथ रुक गया है, ठहर गया आपके साथ, ठीक है।
ठहरेगा।
और आ, ये बड़ी वो क्या कहते हैं, जिसे हम बार बार आज कहते हैं ना खुदा की नज़दीकी, खुदा की कुर्बत, अंग्रेज़ी में हम कहते हैं इन ड्वेलिंग, कि खुदा हमारे साथ या हमारे अंदर है। ये सारी बातों का जो मरकज़ है ना वो ये खैमे वाली बात है कि खुदावंद का जो खैमा है, जो खैमा इज्तिमा है, वो लोगों के साथ साथ चलता है, और जब वो रुकता है तो खुदा भी उनके साथ रुक जाता है, और वहाँ पर खुदावंद खुदा की हजूरी होती है। ये वो आ, बात है Kharuj ki kitab में जो हमें मिलती है। और जब इसको मखसूस किया जा रहा था इबादत के लिए, और ये आप पढ़ते हैं Kharuj ki kitab के चालीसवें बाब में, वो पूरा बाब पढ़ लें तो उसमें जब आप एंड में आते हैं चौंतीसवीं और पैंतीसवीं आयत में, तो वहाँ लिखा है कि जब मूसा ने दुआ की और सारी बनी इसराइल कौम वहाँ जमा थी, तो खुदा फिर उसका जलाल वहाँ लिखा है, उसका जलाल जो है वो खैमे को, खैमे के चौगिर्द फैल गया और उसने सकूनत की वहाँ पे, ठीक है।
शिकायना ग्लोरी।
शकायना ग्लोरी, ठीक है, ये इब्रानी का जो लफ्ज़ है शकीना, उर्दू में भी हम सकीना कहते हैं, सकूनत गाह, और ग्लोरी यानी जलाल, यानी तो ये है कि खैमे के ऊपर खुदा का जलाल, ठीक है।
हम्म।
इसके ये यहूदी को अब आप देख लें कि जूइश जो हिस्ट्री है बाइबल की, उसमें वो हमें बता रहे हैं, चाहे वो तौहीदी हैं, लेकिन वो बता रहे हैं कि खुदा हमसे हमसे इतना करीब था हमारे आबा अजदाद के, कि रेगिस्तान में उनके पास चार दीवारी नहीं थी, उनके पास कुछ भी नहीं था, लेकिन खुदा उनका उनके साथ था, ठीक है।
यस।
अब इसके गहरे जो मानी है ना, ये इंजील लिखने वालों ने लिए हैं और उनको खुदावंद यसू मसीह की ज़ात से जोड़ा है। अगर हमारे पास वक्त है तो मैं उनको थोड़ा खोलता हूँ अभी।
जी जी बिल्कुल।
देखें, एक तो एक गलत फहमी होती है, एतराज़ है, बहुत लोग करते हैं। लूका की इंजील उसके पहले बाब में आप पढ़ते हैं कि जब जिब्राइल फ़रिश्ता मरियम के पास आता है तो वो उसे कहता है, सलाम करता है और खुदा का पैगाम उसे पहुंचाता है कि तू हमला होगी, ठीक है। और वहाँ लिखा है कि रूहुल कुद्स तुझ पे साया करेगी।
हम्म।
अब कुछ एतराज़ करने वाले, ये मैं उनकी बात कर रहा हूँ, ये मेरी अपनी बात नहीं है, वो ये कहते हैं कि देखें इससे गलत तासुर आ रहा है कि एक लड़की के ऊपर खुद, चाहे खुदा ही लिखा है वहाँ पे, लेकिन उसका जलाल या उसकी रूह साया करती है।
हाँ।
तो वो कहते हैं कि ये जो है ना बड़े गलत मानों में ज़ू मायूब सी चीज़ है, ज़ू मानी इससे जिनसी ताल्लुकात का एक अंसर आता है, जिस तरह से अज़दवाजी ज़िंदगी में उस अमल के अंदर शौहर बीवी पर साया करता है।
मायूब। हम्म।
तो अब उनकी गलत फहमी यही है ना कि वो अपने दिमाग से सोच रहे हैं, वो बाइबल नहीं पढ़ रहे।
हम्म।
साया करने का मतलब यही है जो Kharuj ki kitab में लिखा है कि एक खैमा है, खैमे के ऊपर खुदा साया करता है, ये उसके जलाल की बात है, ये किसी उनसियत या किसी जिस्मानी ताल्लुक़ की बात नहीं है।
हम्म।
तो अगर नाज़रीन में भी किसी, किसी को ये गलत फहमी है तो उसको दूर करें, ठीक है।
यस यस
और इससे हम देखेंगे, हम बार बार सीखते भी हैं कि इससे पहले कि हम इंजील की आयात का ग्रामर के हवाले से या मसीह इलाहियात के हवाले से तफसीर करें, वो भी ज़रूरी है, लेकिन साथ साथ ये भी देखें कि जूइश बैकग्राउंड उसका क्या है, ठीक है।
क्या था?
अच्छा, इससे फिर आपको एक और कॉन्सेप्ट भी मिलता है जो प्रोटेस्टेंट्स नहीं मानते लेकिन कैथलिक्स कहीं ना कहीं मानते हैं, और वो फिर वो यही है कि मरियम जो है ना वो खैमा है, वो हैकल है जिसके अंदर खुदा का कलाम यानी जनाब मसीह वो बसता है। अब चाहे वो वक्ती तौर पर जितने महीने वो रहा है तब तक है या वो आज भी है, इस पे हम बहस कर सकते हैं अकीदे की बात पर, लेकिन इससे मरियम की भी आपको एक वो मिलती है अहमियत कि हैकल की और ख़ैमे की अहमियत क्या है कि उसके अंदर वो रखते थे अहद का संदूक, अहद के संदूक के अंदर खुदा का कलाम यानी दस दस हुक्म, शरीयत की किताब अंदर रखी हुई थी।
हम्म।
तो जब हम मसीह को कलमतुल्लाह कहते हैं या खुदा का कलाम कहते हैं तो सोचें वो जिसके अंदर है वो उसकी क्या अहमियत होगी।
हम्म।
तो ये कहीं ना कहीं प्रोटेस्टेंट फेथ में हम इसको नहीं इतना समझते, लेकिन कैथलिक वाले कहीं ना कहीं इसका ज़िक्र ज़रूर करते हैं कि जो नया अहद का संदूक है या जो नया नए अहदनामे का जो सकूनत गाह है वो मरियम है, ठीक है।
हम्म।
तो एक ये इससे बात खुलती है। और दूसरी बात ये कि जब आप यूहन्ना की इंजील में पढ़ते हैं तो वहाँ पर लिखा है कि इब्तिदा में कलाम था, कलाम खुदा के साथ और कलाम खुदा था। और जब आप चौदहवीं आयत पे आते हैं तो वहाँ पर यह लिखा हुआ है कि और कलाम मुजस्सम हुआ, ठीक है, और उसने हमारे दरमियान सकूनत की और हमने उसका जलाल, ऐसा जलाल देखा जैसा बाप के इकलौते का। तो ये जो खुदा के इंसानों के बीच में आकर रहने की बात है ना, ये भी Kharuj ki kitab से, खैमा इज्तिमा के तसव्वुर से, और फिर ऐसा जलाल, हमने उसका ऐसा जलाल देखा, ठीक। तो ये कहीं ना कहीं यूहन्ना रसूल ये लिखना चाह रहे हैं कि जिस तरह हमारे बाप दादा ने खुदा का जलाल देखा है, ठीक है, कि वो किस तरह से खैमे के ऊपर आता है, हमने मसीह के अंदर उसी तरह का जलाल देखा है, और ये फिर उसी का बेटा है, उसी खुदा का, उसी बाप का ये बेटा है, क्योंकि इसका भी वही जलाल है जो बाप का है, ठीक है।
बिल्कुल।
तो ये आप देख लें कि ये कहीं कोई ये यूनानी फ़लसफ़े की बात नहीं है, ये कोई लफ्ज़ों की चालाकी नहीं है, और ना ही ये कोई मनाजरे की बात है। जो चीज़ शरीयत में लिखी हुई है ना, उसी को मसीहियों ने पढ़ा है, तब्दील नहीं किया। और इसीलिए मसीह की रोशनी में पढ़ा है कि हमने मसीह में वो जलाल देखा है, ठीक है। और इसी से फिर जो इनकारनेशन या तजस्सुम है उसका तसव्वुर फिर मसीहियत में आया।
हम्म।
सिर्फ इस इधर से नहीं आया, लेकिन ये इसकी एक बुनियाद है जिसको हम आज देखते हैं कि किस तरह से Kharuj ki kitab में ख़ास तौर पर शकीना या जो सकूनत गाह है और उस पर जो खुदा का जलाल ज़ाहिर होता है, ठीक है। और वो सकूनत फिर मैंने आपको जैसे बताया वो लोगों के साथ साथ रहती है, वो एक जगह साकिन नहीं हो जाती, ठीक है।
बिल्कुल। हम्म।
और जब साकिन हुई है तो उस पर भी अगर हमारे पास वक्त बचेगा हम बात करेंगे कि उससे क्या बिगाड़ पैदा हुआ है, तो वो उसी तरह से वो कहते हैं कि ये भी खुदावंद यसू मसीह है। और यही मेरी बात जो मैं अक्सर करता हूँ कि बहुत सारे मसीही इस गलत फहमी में हैं कि जब वो कहते हैं कि पुराने अहदनामे में यस्सु का जिक्र है तो वो आयतें सोच रहे हैं। नहीं, हर चीज़ जो पुराने अहदनामे की है ना वो यस्सु का ही जिक्र है, ठीक है।
ज़िक्र।
तो वो खैमा हो, वो जलाल हो, वो आग हो, वो बादल हो, एवरीथिंग अप्लाइज टू क्राइस्ट।
हम्म, जैसे कि इब्रानियों के जो ख़त के मुसन्निफ़ हैं उनका तो फोकस ही इस बात पर कि जो पुरानी चीज़ें, पुराने अहदनामे में जितनी चीज़ें थीं, चाहे वो अहद का संदूक था, चाहे वो कहानत की बात है, चाहे वो कोई ओहदा था, चाहे वो कुछ चीज़ें थीं, उन सबको वो खुदावंद यसू मसीह के साथ लाकर जोड़ते हैं।
जितनी भी चीज़ें और ना सिर्फ जोड़ते हैं बल्कि वो ये कह रहे हैं कि मसीह हकीकी है, वो सारे उसका अक्स थे, ठीक है, यानी वो सारे खुदा ने एक मिसाल के तौर पर एक चीज़ दी थी।
हम्म। अक्स थे।
तो ये जो पूरा पूरा खैमा इज्तिमा है, बल्कि मैं तो ये भी कहूँगा कि आगे जो हैकल है ये भी मसीह का अक्स थी, और जब ये हकीकी आई तो फिर मसीही ईमान के मुताबिक फिर उसका ज़रूरत नहीं थी। ये लिखा हुआ भी है इंजील में लिखा हुआ भी है कि जब हकीकी चीज़ आ जाती है तो फिर जो उसकी नकल होती है ना उसकी ज़रूरत नहीं पड़ती। ये अकल में आने वाली बात भी है। तो मसीही ईमान के मुताबिक ये बात है। इसलिए हम इस तरह से ताबीर करते हैं कि आज जो यहूदी मज़हब की शक्ल है बग़ैर हैकल वाली, हम इसको इस तरह से ताबीर करते हैं। वो लोग इस तरह से नहीं करते, लेकिन आज हम यही समझते हैं कि अब आज हैकल की हमें ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आज खुदा की ज़िंदा हजूरी जो है वो सब लोगों में मौजूद है।
हम हमारे पास दो तीन मिनट रह गए। मैं चाहूँगी कि आप इस हैकल पे बात करें कि जैसे खुदावंद यसू मसीह ने कहा कि इस हैकल को ढा दो तो मैं तीन दिन में बना दूंगा, तो वो हैकल जिसे यहूदी बहुत पाक समझते थे या जिसमें खुदा की हजूरी थी, इसको हम कैसे समझेंगे?
हाँ जी, इससे इसके लिए भी मैं थोड़ा सा पस मंज़र देना चाहूँगा बाइबल का ही, कि देखें मैंने आपको बताया कि जब वो सफ़र कर रहे हैं या गश्त कर रहे हैं रेगिस्तान में, बयाबान में, तो तब तो वो खैमे को साथ लेके जा रहे हैं, लेकिन जब वो मऊदा मुल्क पहुँचते हैं, आज जो मौजूदा फ़लस्तीन है, इसराइल, वहाँ पहुँचते हैं, फिर वो उस पर गज़वा करते हैं, उसको फ़तह करते हैं, अपने दुश्मनों को हराते हैं और वहाँ पर वो फिर खुदा की बादशाही कायम करते हैं।
यस। हम्म।
अब जब खुदावंद यसू मसीह का ज़माना आया तो उन्होंने इस तरह की बातें की जिस तरह आपने लिखा कहा भी है कि इस हैकल को गिरा दो, मैं तीन दिन में इसको बना दूंगा, ठीक है। और यूहन्ना इसके साथ ब्रैकेट में लिखते हैं कि इससे मुराद वो उसका अपना बदन था, ठीक है।
हम्म।
और उसके बाद हमें पता है कि छियासठ ईस्वी के अंदर रोम रोम की फ़ौजें जो हैं वो यरूशलेम में दाखिल होती हैं, चार साल सिविल वॉर होती है और सत्तर ईस्वी में वो हरा देते हैं यहूदी कौम को और हैकल को भी तबाह कर देते हैं, और वो हैकल आज तक नहीं बनी, ठीक है।
हम्म।
तो बिशप एन टी राइट जो हैं, जो इस न्यू पर्सपेक्टिव पे बड़ा काम करते हैं, वो यही कहते हैं, कहते हैं मसीही, अब देखें मैं थोड़ा सा ना रिस्पेक्टफुल होना चाहूँगा, मुझे पता है कि शायद कोई यहूदी ये प्रोग्राम नहीं देख रहा, लेकिन हम ये नहीं कहना चाह रहे कि खुदा ने उनकी हैकल को तबाह किया है क्योंकि मसीह आ गया था।
हम्म।
मैं ये नहीं कहना चाह रहा, आप अपने हिसाब से सोचें कि क्या वजह होगी। ये मसीही वजह है। मसीही लोग कहते हैं कि क्योंकि असली आ गई ना तो अब उसकी ज़रूरत नहीं है, इसलिए वो ख़त्म हो चुकी, वो निज़ाम।
ज़रूरत नहीं रही। हम्म।
अच्छा, उसके अंदर क्या होता था? उसके अंदर काहिन होता था। असली काहिन आ गया तो उसकी ज़रूरत नहीं है। उसके अंदर कुर्बानी होती थी, जब असली कुर्बानी आ गई तो उसकी ज़रूरत नहीं है।
हम्म।
और उसके अंदर कलाम होता था, तो जब ज़िंदा कलाम आ गया तो उस कलाम की भी शायद ज़रूरत नहीं है। तो मसीही एतबार से इसलिए आज हम लोग जूइश रिलीजन को उस तरह फॉलो नहीं करते, चाहे हम उनकी किताब को अपने साथ रखा है, और हम उनसे भी ये एक्सपेक्ट करते हैं कि वो भी शायद मसीहा को यीशु मसीह में देखें जिसकी वो तलाश करते हैं, और उनमें से बहुत सारे देखते भी हैं, लेकिन ये उनकी अपनी आज़ादी है। हम अपने नज़रिए से बात कर रहे हैं कि ये बात है।
हम्म।
तो जो हैकल है ना, हैकल भी मसीह का अक्स है। तो आज जो है मसीह हैकल है, और मसीह की वजह से फिर हम सब खुदा की हैकल हैं, हम सब खुदा का मस्कन है। जब हम उस पर ईमान लाते हैं और खुदा का रूह हम में आता है तो लिखा है कि तुम भी खुदा की हैकल हो। तो इसलिए हमें भी कहा गया है कि आप अपने चाल चलन को पाक साफ़ रखें, और इस तरह से रहें। लेकिन हमारा काम हैकल वाला ये नहीं कि हम भी लोगों को दूर करें, हमारा काम ये है कि हम लोगों को शामिल करें खुदा की बादशाही में और खुदा की फैमिली में।
बिल्कुल, जो चले खुदा हमें तौफीक दे कि जिस मकसद के लिए खुदा ने ये सब किया है हम उसे पूरा करें।
पूरा कर।
थैंक यू वेरी मच आपकी तमाम तर बातों के लिए और आपके आने के लिए। जी नाजरीन, आज के एपिसोड में हमने Kharuj ki kitab से खुदा की हजूरी, उसकी मौजूदगी, उसकी कुर्बत के बारे में सीखा है और ये जानने की कोशिश की है कि इन बातों को हम किस तरह से Taslees और मसीह की उलूहियत की रोशनी में सीख सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि यह प्रोग्राम आपके लिए बाइस बरकत साबित हुआ होगा। हमें और हमारी टीम को ज़रूर अपनी दुआओं में याद रखिएगा। बहुत शुक्रिया।